नमस्कार, स्वागत है Jharkhand की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, Jharkhand में 22 जनवरी तक ठंड रहने के आसार। Jharkhand में एक बार फिर हिमालय के बर्फीली हवाओं का असर दिखाई पड़ रहा है। इसके चलते ठंड बढ़ गई है। Jharkhand के उत्तरी हिस्सों में शीतलहर जैसे हालात बने हुए हैं। इसके चलते 22 जनवरी तक ठंड रहने का आसार है। मौसम बदलाव से Jharkhand में ठंड बढ़ने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार 18 जनवरी को एक विक्षोभ उत्तर पश्चिम में, जहां पश्चिमी भाग में कायम है। इसके बाद 22 जनवरी को एक और विक्षोभ दस्तक देगा। इससे और ठंड बढ़ेगी। जैक ने जारी किया दसवीं बारहवीं के model paper. Jharkhand academic council यानी जैक ने कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए मॉडल प्रश्न पेपर जारी कर दिए हैं। वे छात्र जो इस वर्ष की Jharkhand बोर्ड की एग्जाम दे रहे हों, वे आधिकारिक वेबसाइट से सैंपल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इन सैंपल पेपर की मदद से वे एग्जाम की तैयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए उम्मीदवारों को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। अप्रैल में होगी Jharkhand के पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा। Jharkhand के साठ हजार से अधिक पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा अप्रैल महीने में होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक इसके लिए तैयारी कर रहा है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी करने के बाद आकलन एग्जाम के आवेदन के लिए एप्लीकेशन देने की अंतिम तिथि 10 फरवरी तय की गई है। पारा शिक्षक जो अब सहायक अध्यापक कहे जाते हैं, उनके वेतन में इस साल चार फीसदी की वृद्धि की गई है। तय नियमावली के अनुसार मानदेय में वृद्धि हर वर्ष एक जनवरी से होगी। इसकी शुरुआत एक जनवरी से हो गई है। वैसे पारा शिक्षक जिनके प्रमाण पत्र का सत्यापन हो गया है, उनके संतोषप्रद सेवा की संपुष्टि प्रशासनिक सह अनुशासनिक प्राधिकार से कराया जा रहा है। Jharkhand के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने कहा, जल्द निकलेंगी हजारों वैकेंसियां। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren खतियानी जोहार यात्रा के द्वितीय चरण के दूसरे दिन गिरिडीह में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री hemant soren ने रोजगार के मसले पर कहा कि नौजवानों को धैर्य रखना चाहिए। बहुत जल्द Jharkhand में हजारों वैकेंसियां निकलेंगी, हजारों युवाओं को रोजगार मिलेगा। उन्होंने कहा कि 20 साल से इस प्रदेश में जो गंदगी फैलाई गई है, उसे महज दो वर्षों में साफ नहीं किया जा सकता। मुख्यमंत्री ने कहा कि यदि 10 वर्ष तक हमारी सरकार रही तो मैं Jharkhand को गुजरात के समकक्ष ले जाऊंगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने तीन वर्षों के कार्यकाल में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मानदेय वृद्धि, पुलिसकर्मी क्षतिपूर्ति अवकाश और पारा शिक्षकों के मानदेय वृद्धि जैसे कदम उठाए हैं।
एक लोकसभा और छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की घोषणा। चुनाव आयोग ने बुधवार यानी 18 जनवरी को तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ साथ सात राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में उपचुनाव की भी घोषणा की है। एक लोकसभा सीट और छह विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा की गई है। सभी सीटों पर 27 फरवरी को मतदान होगा, जबकि मतगणना 2 मार्च को की जाएगी। इन सीटों में लक्षद्वीप लोकसभा सीट शामिल है, जबकि विधानसभा सीटों में अरुणाचल प्रदेश की लुमला, Jharkhand की रामगढ़, तमिलनाडु की ईरोड, पश्चिम बंगाल की सागर डिघी, महाराष्ट्र की कस्बा पेठ और चिंचवाड़ सीट शामिल हैं। बता दें कि Jharkhand की रामगढ़ सीट पर कांग्रेस विधायक ममता देवी को अयोग्य घोषित करने के बाद उपचुनाव हो रहा है। उन्हें एक आपराधिक मामले में दोषी करार दिया गया था। इलाज के बढ़ते खर्च से अब मिलेगी राहत, वित्त मंत्री ने किया बड़ा ऐलान। इलाज पर बढ़ते खर्च ने लोगों के लिए मुश्किल, जी हाँ मुश्किल खड़ी कर दी है। हेल्थ सर्विसेज का inflation rate retail inflation rate से अधिक है, जिसके कारण से हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम भी बढ़ा है। वित्त मंत्री यूनियन बजट में इलाज के बढ़ते खर्च से लोगों के लिए राहत का ऐलान कर सकती है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि यूनियन बजट 2023 में इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80D के तहत हेल्थ इंश्योरेंस से, जी हाँ इंश्योरेंस के प्रीमियम पर डिडक्शन की लिमिट बढ़ाई जा सकती है। इससे टैक्स पेयर को फायदा होगा। फाइनेंस मिनिस्टर्स निर्मला सीतारमन एक फरवरी को यूनियन बजट पेश करेंगी। India में आबादी के बहुत कम हिस्से के पास हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी है, इसलिए अधिकतर लोगों को इलाज का खर्च अपनी जेब से करना पड़ता है। कोरोना की महामारी के बाद हेल्थ केयर पर लोगों का खर्च काफ़ी बढ़ गया है। इसका काफ़ी असर मिडिल क्लास परिवारों के बजट पर पड़ा है। खुफिया विभाग में 1675 पदों के लिए 21 जनवरी से करें आवेदन। भारत सरकार के गृह मंत्रालय यानी एमएचए के अधीन इंटेलिजेंस ब्यूरो ने सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस के कुल 1675 पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना एक बार फिर से जारी की है। ब्यूरो द्वारा नवीनतम रोजगार समाचार में जारी विज्ञापन के अनुसार इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया 21 जनवरी से शुरू होगी और कैंडिडेट्स 10 फरवरी 2023 तक अपना आवेदन ऑनलाइन मोड में जमा कर सकेंगे। बता दें कि विभाग द्वारा इससे पहले भी एक हज़ार छह सौ इकहत्तर एस ए एग्जीक्यूटिव और एमटीएस के पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना पहले भी जारी की गई थी। आवेदन प्रक्रिया 5 नवंबर को शुरू होनी थी, जिसे नोटिस जारी करते हुए स्थगित कर दिया गया था।
देश में पिछले 24 घंटे में आए सबसे कम कोरोना के मामले। भारत में एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के 128 नए मामले सामने आए, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर एक हजार नौ सौ अंठानवे रह गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को बताया कि देश में अभी तक संक्रमित हुए लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ छियालीस लाख इक्यासी हजार तीन सौ इकसठ हो गई है। भारत में एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के 128 नए मामले सामने आए, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर एक हजार नौ सौ अंठानवे रह गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को बताया कि देश में अभी तक हुए संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर चार करोड़ छियालीस लाख इक्यासी हजार तीन सौ इकसठ हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से बुधवार को सुबह आठ बजे जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार देश में संक्रमण से अभी तक पाँच लाख तीस हजार सात सौ अट्ठाईस लोगों की कोरोना से मौत हुई है। संक्रमण की दैनिक दर शून्य दशमलव शून्य सात प्रतिशत है, जबकि साप्ताहिक संक्रमण दर शून्य दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है। ताजा आंकड़ों के अनुसार कोरोना वायरस संक्रमण के उपचाराधीन मरीजों की संख्या कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत है। पिछले 24 घंटे में उपचाराधीन मरीजों की संख्या में सैंतीस मामलों की कमी रिकॉर्ड की गई है। वहीं देश में मरीजों के रिकवर होने की राष्ट्रीय दर अंठानवे दशमलव आठ शून्य प्रतिशत है। चीन के चौदह एप्पल सप्लायर्स को भारत सरकार ने दी मंजूरी। ब्लूमबर्ग की एक खबर के अनुसार चीन के चौदह एप्पल सप्लायर्स को भारत सरकार से प्रारंभिक मंजूरी मिल गई है। बता दें कि भारत में स्मार्टफोन के डेमोस जी हाँ डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग की जी हाँ फैक्चरिंग को तेजी से बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसके कारण से भारत सरकार को यह कदम उठाना पड़ा है। ब्लूमबर्ग ने अपने सूत्रों के हवाले से यह बताया है कि भारत सरकार ने लक्स शेयर प्रिसीजन और lens maker Sunny optical technology की एक इकाई को कंपनियों ने मंजूरी दे दी है। भारत से मिले इस क्लियरेंस को भारत में पूर्ण मंजूरी की दिशा में एक कदम के तौर पर देखा जा रहा है, लेकिन इन सप्लायर्स को भारत में एक संयुक्त उद्यम भागीदारी की तलाश करनी होगी। बता दें कि भारत में जी हाँ भारत ऐसे समय में तेजी से आईफोन मैन्युफैक्चरिंग का हब बनता जा रहा है, जब चीन अन्य भौगोलिक क्षेत्रों में अपनी उपस्थिति का विस्तार करने की कोशिश में लगा हुआ है। पैन कार्ड को लेकर इनकम टैक्स विभाग का अर्जेंट नोटिस। पैन कार्ड को लेकर इनकम टैक्स विभाग अक्सर नए नए अपडेट करता रहता है, लेकिन एक अपडेट ऐसा है जिसे लेकर लंबे समय से सलाह दी जा रही है। अब बीते कल में जी हाँ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने फिर एक ट्वीट जारी करके कहा है कि जिन्होंने अपना पैन कार्ड आधार से लिंक नहीं कराया है, उनको इसे करने में देरी नहीं करनी चाहिए।
आयकर विभाग ने एक ट्वीट के जरिए कहा है कि जिन पैन कार्ड होल्डर्स ने अपना पैन आधार से लिंक नहीं कराया है, वो इसे 31 मार्च 2023 तक अवश्य करा लें, वरना उनका पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा। अपने ट्वीट में आयकर विभाग ने कहा है कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 के मुताबिक सभी पैन कार्ड होल्डर्स जो इससे एग्जम्प्ट की श्रेणी में नहीं आते हैं, उन्हें अपने पैन को आधार से 31 मार्च 2023 तक लिंक करा लेना चाहिए। 1 अप्रैल 2023 से आधार से लिंक न होने वाले पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएंगे। पीएम किसान की तेरहवीं किस्त आपके खाते में इस दिन आएगा पैसा। देश के किसान भाइयों को इस समय प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तेरहवीं किस्त का बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि योजना की बारहवीं किस्त पहले ही जारी हो चुकी थी। लिहाजा जनवरी में पीएम किसान सम्मान निधि की तेरहवीं किस्त का पैसा किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होना है, लेकिन किसानों को योजना का पैसा जारी होने की तारीख का पता नहीं चल पा रहा है, जिसके चलते उनकी बेचैनी बढ़ी है। वहीं सरकार ने इस बार अपात्र किसानों को पीएम किसान योजना की लिस्ट से बाहर कर दिया है। इसका मतलब यह है कि अब ऐसे किसानों को योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। आरबीआई ने पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू करने को लेकर राज्यों को किया आगाह। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने कुछ राज्यों में पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू किए जाने को लेकर आगाह किया है। केंद्रीय बैंक ने कहा है कि इससे राज्यों के स्तर पर राजकोषीय परिदृश्य को लेकर बड़ा जोखिम है और आने वाले वर्षों में उनके लिए ऐसी देनदारी बढ़ेगी जिसके लिए पैसे की व्यवस्था नहीं है। आरबीआई ने राज्य वित्त 2022-23 के बजट का अध्ययन शीर्षक से, जी हाँ, शीर्षक से अपनी रिपोर्ट में यह बात ऐसे समय कही है जब हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने महंगाई भत्ते से जुड़ी पुरानी पेंशन योजना ओपीएस फिर से लागू करने की घोषणा की है। इससे पहले राजस्थान, छत्तीसगढ़ और Jharkhand ने केंद्र सरकार तथा पेंशन कोष नियामक और विकास प्राधिकरण को ओपीएस बहाल करने के लिए जी हाँ करने के अपने निर्णय के बारे में जानकारी दी थी। पंजाब सरकार ने भी राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए ओपीएस लागू करने के संदर्भ में 18 नवंबर 2022 को अधिसूचना जारी की थी। ये कर्मचारी अभी नई पेंशन प्रणाली एनपीएस से जुड़े हैं। 1 जनवरी 2004 से लागू हुई पेंशन प्रणाली एनपीएस अंशदान आधारित पेंशन योजना है। इसमें कर्मचारी के साथ साथ सरकार भी अंशदान देती है।